नामांकन के अंतिम समय तक hanumanbeniwal को उम्मीद थी कि गठबंधन हो जाएगा, लेकिन गठबंधन नहीं हो पाया और आरएलपी को अपने ही दम पर चुनावी मैदान में उतरना पड़ा। हालाँकि hanumanbeniwal ने नामांकन से पहले दावा किया था कि यदि गठबंधन होता है तो वो दो सीटों पर दावा करेंगे और यदि गठबंधन नहीं होता है तो तीन से चार सीटों पर उपचुनाव में आरएलपी अपना प्रत्याशी उतारेगी। लेकिन अंत समय में गठबंधन की तमाम अटकलों पर विराम लगने के बाद hanumanbeniwal ने सिर्फ खींवसर से अपनी पत्नी कनिका बेनीवाल को मैदान में उतारा। लेकिन अब hanumanbeniwal का हाथ है वह एक युवा नेता पर जा रखा है। देवली उनियारा से निर्दलीय के रूप में ताल ठोकने वाले Naresh Meena को hanumanbeniwal का साथ मिला है। आपको बता दें कि देवली उनियारा पर नामांकन दाखिल करने से पहले Naresh Meena ने hanumanbeniwal और ravindrasinghbhati से आग्रह किया था कि वह उसको समर्थन दे, क्योंकि hanumanbeniwal और ravindrasinghbhati ने राजस्थान की राजनीति में अपने दम पर अपना कद बनाया है। इसीलिए Naresh Meena ने hanumanbeniwal और ravindrasinghbhati से आह्वान किया था कि वह उसका समर्थन दे और राजस्थान की राजनीति में एक नई पहल करे। hanumanbeniwal ने यह पहल कर दी है और उन्होंने Naresh Meena को अपना समर्थन दे दिया है। हालाँकि hanumanbeniwal की माने तो पहले के अनुसार वह खींवसर के साथ ही देवली उनियारा की सीट पर भी अपना प्रत्याशी उतारने वाले थे, लेकिन अंत समय में उन्होंने वहाँ से अपना उम्मीदवार उतारने का फैसला टाल दिया, क्योंकि कहीं ना कहीं राजनीति के पीछे की पर्दे की जो तस्वीर बुनी जा रही थी उसमें Naresh Meena को समर्थन देना पहले ही लिखा जा चुका था। तो वहीं अब Naresh Meena को इंतजार है ravindrasinghbhati का कि ravindrasinghbhati उनको कब अपना समर्थन देंगे। ऐसे में इस बार राजस्थान की इन सात सीटों पर जो उपचुनाव हो रहे हैं उनमें मुकाबला दिलचस्प बन गया है। ऐसे में अब देखना होगा कि दोनों ही प्रमुख पार्टियों को टक्कर देने के लिए बाप आरएलपी और राजेंद्र गुढ़ा के साथ Naresh Meena जो मैदान में खड़े हैं वो कितनी चुनौती देंगे और ये चुनाव कितना दिलचस्प होगा। आप देखते रहिए TheNagariMedia। मैं हूँ ललित वर्मा।